जब मैंने अटैक ऑन टाइटन्स के फाइनल सीजन का जब सेकंड एपिसोड देखा था तो उसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाई थी जहां मैंने थोड़े बहुत अपने ओपिनियन शेयर किए थे कि मुझे वो एपिसोड कैसा लगा, सेकंड एपिसोड कैसा लगा था। तो उसके बाद मैंने ये सोचा कि यार अब मैं वीडियो नहीं बनाऊंगा क्योंकि यार ऐसे वीडियो बनाने लगा तो यार बहुत ज़्यादा मतलब वीडियोस बन जाएंगी। फिर मैंने जब इसका थर्ड एपिसोड देखा तो यार बहुत ज़्यादा एक्साइटेड एपिसोड था, मतलब बहुत ज़्यादा इंगेजिंग, इतनी अच्छी स्टोरी उसके अंदर दिखाई गई। अभी थोड़ी देर में उसके बारे में बात करूंगा। तो जब मैंने वो एपिसोड देखा तो एक दिल से इच्छा हुई कि यार क्यों ना यार इसके बारे में बात की जाए, क्योंकि यार कोई और तो है नहीं ना जिनके बारे में मतलब जिनसे मैं बात कर सकूं यार कि कैसा एपिसोड था। यानी ऐसा भी नहीं है कि मैं अपने घर वालों को कहूँ कि भाई माँ सुनो ऐसी ऐसी बात है कि ऐसा ऐसा अटैक ऑन टाइटन आता है, इसका थर्ड एपिसोड ऐसा हुआ, तो वो तो थप्पड़ और मार देंगे मुझे, कहते हैं क्या क्या बात कर रहे तू। तो मेरे लिए तो आप ही लोग हो कि भाई मैं आपसे कनेक्ट हो सकता हूँ, भले ही तीस पैंतीस लोग देखते हो, नहीं तीस पैंतीस नहीं कि अटैक ऑन टाइटन के ऊपर तो अच्छे खासे व्यूज आ जाते हैं, सौ तक पहुंच जाते हैं, मतलब मेरी कुछ किस्मती है। और एक तो वो लोग हाँ हाँ जो दो या तीन चार जो लोग हैं कमेंट करते हैं, और प्लीज भाई आप लोगों ने मांगा पड़ रखी है मुझे पता है, उसके ऊपर यार मतलब स्पॉइलर तो मत दो ना यार, इंटरेस्ट खराब मत करो, ये तो चीटिंग हुई ना। अटैक ऑन टाइटन के फाइनल सीजन के थर्ड एपिसोड में हमें और ज्यादा एक्साइटमेंट हमारी बढ़ जाती है, वो ऐसे क्योंकि इसमें राइनर की जो स्प्लिट पर्सनैलिटी थी, हमने पिछले वाले सीजन्स में जब देखा था कि राइनर की दो पर्सनैलिटी हैं, एक तरफ उसका झुकाव अपने एरन और इनके अपने ही दोस्तों के प्रति, और एक तरफ वहां पर जो है वो दूसरा वॉरियर बनना चाहता है। तो इस एपिसोड के अंदर उसकी जो स्प्लिट पर्सनैलिटी है वो अच्छे से सामने आई है, और साथ ही साथ इसमें इसकी स्टोरी भी दिखाई गई है कि हाँ भाई उसके साथ क्या था, वो बचपन में कैसा था, एक्चुअल में क्या उसने वादा किया था। तो जो एक तरीके से वहां पर जो चीज दिखाई गई कि उसको एक तरीके से गिल्ट भी है, ये उसने जो किया वो बहुत ज्यादा गलत किया अब तक जो किया है उसने, जिससे कि हमें राइनर का भी पक्ष जानने को मिल जाता है कि हाँ राइनर ऐसा क्यों है, क्यों ऐसा वो बन गया है। और उसको जो ये गिल्ट दिखाया गया एपिसोड टू के अंदर भी, उसके अंदर जो गिल्ट था वो दिखाया गया, और थर्ड सीजन के इसके थर्ड एपिसोड के अंदर भी जो वो अपनी जान लेने की कोशिश करता है कि यार उसने बहुत कुछ गलत कर रखा है अपने दोस्तों के साथ, और वो बैठा बैठा सोच भी रहा होता है कि फ्लैशबैक में जब वो याद करता है कि जब हाँ वहां पर उनके साथ वो ट्रेनिंग कर रहा था, एरन के साथ वो ट्रेनिंग कर रहा था, तो उस वक्त क्या था। तो जब ये दिखाया जाता है कि उसको ये फील जो एक्सप्रेशन उसके दिखाए गए वो बहुत अच्छे लगे मुझे। और एक जो हमने इसके सीजन वन में अभी तक जो ये मापा स्टूडियो जो इसको एनिमेट कर रहा है इस अटैक ऑन टाइटन के फाइनल सीजन को, और हमने अब तक विट विट स्टूडियो के द्वारा जो एनिमेशन देखी थी अटैक ऑन टाइटन की, जहां पर हमें एरन का जो करेक्टर देखा था, तो इसके अंदर भी जो एरन का करेक्टर देखने को मिलता है मापा स्टूडियो के द्वारा, मुझे काफी ज्यादा मतलब मुझे इंतजार था इस चीज का कि कब वो एरन का करेक्टर दिखाएंगे और उसमें एनिमेशन कैसी होगी, उस एरन के करेक्टर की क्या हूबहू मिलता हुआ होगा। ये बहुत सारे सवाल उठ रहे थे क्योंकि यार थोड़ा से भी मैं नहीं चाहता था कि बदलाव हमें देखने को मिले, लेकिन इस बार कहूंगा कि यार इन्होंने मतलब कहता तो मैं ऐसे आ रहा हूं फर्स्ट और सेकंड एपिसोड में का बहुत जबरदस्त काम किया यार, एक्सट्रीम लेवल की इन्होंने एनिमेशन दिखाई है, बहुत जबरदस्त यार। एरन का जो इन्होंने एनिमे करैक्टर दिखाया है, बहुत कमाल का लगा यार। मतलब मापा स्टूडियो ने यार सच में यार दिल जीत लिया। भाई साहब इन्होंने जो एक्सप्रेशन दिखाए हैं एनिमे करैक्टर के ऊपर, मैं क्या कह रहा था कि जो विट स्टूडियो है वो बहुत ज्यादा एक्सप्रेशन दिखाता उनके सामने जो डर का माहौल था वो बहुत भयंकर तरीके से उनके ऊपर चेहरे पे उतारता था। और इसमें भी यार बहुत अच्छा एक मैं कहूंगा कि विट स्टूडियो से एक और लेवल यार ऑब्वियसली क्योंकि फाइनल सीजन है इसको एक अच्छे से रिप्रेजेंट करना है सबके सामने, तो इन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी है। और एक एनिमेशन की ये खूबसूरती है कि आप उसके अंदर एक एक्सट्रीम लेवल की एक्सप्रेशन मतलब शो कर सकते हो जो रियल एक्शन मूवी के अंदर नहीं हो सकती, वो एनिमेशन के अंदर हो सकती है, क्योंकि आपको उसके अंदर बहुत ज्यादा फ्रीडम है क्रिएटिविटी दिखाने की, और इन्होंने वो फ्रीडम का भरपूर यूज किया है। और जैसा कि फोर्थ सीजन में बताया कि जो मार्ले के पास है वो नो टाइटन, जो मेन नो टाइटन है उसमें से सात टाइटन इनके पास हैं और दो टाइटन वो अलग हैं, और एक फाउंडिंग टाइटन जो है वो ये पाना चाहते थे, राइनर को भेजा जाता है। और देखो यार राइनर और एनी और बैरोलोट इन तीनों को जब एक और था, मुझे शायद मुझे उसका नाम याद नहीं आ रहा, जब इन चारों को जब भेजा जाता है मिशन पे इस आइलैंड के ऊपर ताकि जाएं और उस फाउंडिंग टाइटन को लेकर आए, और जो दीवार गिराता है, मतलब ये आर्म टाइटन राइनर जो दीवार गिराता है वॉल मारिया की, वहां पर ये सारी की सारी चीजें कनेक्ट करके दिखाई गई कि हाँ एक्चुअल में स्टोरी क्या बनी थी, वो यामीर को क्यों लेके गए हैं, क्यों मतलब अब एक्चुअल मुझे पता चला कि यामीर के पीछे उनके पीछे मकसद क्या था, मैं समझ नहीं पा रहा था जब लास्ट में जब यामीर जो राइनर के साथ दिखी थी कि उसको ले जाने का क्या मकसद बनता है और यामीर उनके साथ जाने पे राजी भी हो जाती है। तो एक्चुअल में वो इसलिए चाहते हैं कि वो जॉ टाइटन जो था वो यामीर खा गई थी, जिस इंसान को खा गई थी उससे उसके पास उसकी पावर आ गई थी, तो वो उसको वापस ले जाना चाहते थे। और हमें दिखाया जाता है कि यामीर के साथ भी बुरा हो चुका है। इसके थर्ड एपिसोड में एनी की थोड़ी बहुत प्रेजेंस हमें देखने को मिलती है कि भी अपने फ्लैशबैक में जाकर राइनर अपनी बातें, मतलब जब उसे ट्रेनिंग दे रहे थे जब इसे इसी के लोग, तो उसके साथ जो एनी थी उसके क्या बर्ताव किया था, थोड़ा बहुत हमें प्रेजेंस देखने को मिलता है, क्योंकि हमें पता है कि फर्स्ट सीजन में लास्ट में जब वो एनी जब पकड़ी जाती है उसके बाद उसको मतलब दिखाया ही नहीं गया, और अब थोड़ा बहुत उसकी प्रेजेंस हमें देखने को मिली है। और अब तक जितने भी कमेंट आए हैं वो फर्स्ट एपिसोड पे या सेकंड एपिसोड पे, कुछ और लोगों ने कहा है कि जो अब तक हीरो थे वो विलन हो जाएंगे, जो विलन है वो हीरो बन जाएंगे। यार मुझे तो अब तक यही नहीं पता चल रहा कि कौन हीरो है और कौन विलन है। मैं अभी तक अभी इंजॉय कर रहा हूं, जब खत्म होगी तब अच्छे से बात करूंगा कि कौन हीरो था और कौन विलन था, एक्चुअल में क्या उठा पकड़ पटक हुई है। और एक चीज तो यार माननी पड़ेगी कि इसके थर्ड सीजन में, अटैक ऑन टाइटन के थर्ड सीजन में जो इन्होंने कहानी में एकदम से
उन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी।
इतनी जबरदस्त इन्होंने कहानी बनाकर दी है यार, उसके बाद जो इसके अंदर इंटरेस्ट क्रिएट हुआ थर्ड सीजन के बाद, ऑब्वियसली फर्स्ट और सेकंड सीजन में होता है, लेकिन थर्ड सीजन के बाद तो यार और ज्यादा इसके फोर्थ सीजन का इंतजार होने लग गया था। और अब जैसे फोर्थ सीजन के धीरे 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 एक एक एपिसोड आ रहे हैं, अब ये एक चीज गलत है क्योंकि यार हर हफ्ते एक ही एपिसोड कर रहे हैं, बहुत ज्यादा वेट करना पड़ जाता है, जैसे बुरा भी लगता है कि यार हाँ अब काफी ज्यादा एक्साइटमेंट है कि यार आगे क्या होने वाला, फोर्थ सीजन फोर्थ एपिसोड में क्या होने वाला।
काफी ज्यादा एक्साइटमेंट है, लेकिन अब एक हफ्ते के लिए रोकना पड़ेगा उस चीज को। बट फिर भी एक्साइटमेंट तो यार बढ़नी चाहिए, अच्छी बात है। जब जब एक एक एपिसोड आएगा तब और अच्छा सा मजा आएगा उसको देखने में। और अब तो कहानी भी धीरे धीरे क्लियर हो रही है क्योंकि एपिसोड आ रहे हैं, देख रहे हैं, समझ में आ रहा है। तो मेरा ख्याल से तो आप लोगों ने इसका थर्ड एपिसोड तो देख लिया होगा, अगर नहीं देखा है तो जाकर देखो यार, किस चीज का वेट कर रहे हो, बहुत जबरदस्त है। और अगर जिन्होंने देख लिया तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को कैसे लगा। और वही करना यार जिन्होंने एनिमे ही देखा, मांगा ना पढ़ रखे हो, क्योंकि यार तुम्हारे मांगा पड़े हुए लोग बहुत बहुत तुम स्पॉइलर दे देते हो जो चीज गलत है यार। अब तुमने बता दिया था कि सेकंड एपिसोड में एरन कौन था, अभी अभी मुझे पता चला कि एरन वास्तव में कौन था, पता चल जाता है कि इसके लास्ट में थर्ड एपिसोड खत्म होता है, उसमें पता होता है कि एरन कौन था, वो लंगड़ा वो एरन था। बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।